हलो दोस्तो नमस्कार प्रॉफिट गुरु चैनल में एक बाई नई मार्केट अपडेट की साथ इंट्राइडे टिप्शन रिक्मेडिशन की साथ दोस्तो आप लोगों का सोगत करता हूँ तो दोस्तो डेली बेसिस की तरह आज भी दो बहतरिंग स्टॉक लेका हूँ जो आप लोगों को इंट्राइडे में मंडे के दिन 26 जुलाई के दिन काफी जोड़दार परफॉमंस देने वाले हैं प्रपर तरीके से दोस्तो टेकनिकल विव में आप लोगों को समझा जाए गा तो यह वीडियो आप लोगों के लिए एक नॉलेज़वल और एक एजुकरिशन परफस से होने वाला है तो चलिए दोस्तों फटाक से वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और चीज बोलूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों प्रॉफिट गुरू की क्लास चेनल पे आप लिए आज एक वीडियो अपडेट कर दिया गया है अगर आप वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़े वहाँ पर सीखने को मिलेगी बहुत सार नौलेज अरन होगा तो मतलब दोस्तों वहाँ पर आपकी जो ट्रेडिंग है तो उस वीडियो को देखे काफी मजबूत होते देखने को मिलेगी क्यों क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी स्कील मजबूत होने वाली है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मार्केट अपडेट प्रोवाइट कर देता हूँ तो आप देख सकते हो मार्केट जो है और साथ में ही आप यहाँ पर टॉप लूजर की लिस्ट भी देखके चल सकते हो तो इनी में से दो बैटरिंग स्टॉक है जो आपको मंडे को जोरदा परफॉमेंस देने वाले है तो चलिए जो फर्स स्टॉक है उसके उपर चलते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो आप लोगों के लिए जो फर्स स्टॉक है फाइनन्स सेक्टर से बिलॉंग करता ही है इसका नाम है SVA Life Insurance Company Limited ठीक है अगर इसका परफॉमेंस देखें तो लास्ट ट्रेडिंग में करीवन दोस्तों यह 72% की तेजी के साथ 1048 रुपे 95 परसे पर क्लोज हुआ है प्रीवेस क्लोज था 1026 रुपे स्टॉक ओपन होता है 1025 रुपे 50 परसे मतलब गेब डाउन ओपनिंग होता है हाई लगा था 1053 रुपे 95 परसे और लो लगा था 1023 रुपे 55 परसे देखा जाए स्टॉक में तो मुमेंटम तो बहुत जोड़दा देखने को मिला साथ में अगर हम देखें कि जो स्टॉक का वॉल्यूम कंडिशन है वो अगर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलागा करीवन 12,90,000 कॉंटिटी का ठीक है साथ में ही आप 52 परसेंट का कॉंटिटी अगर आप देखेंगे तो 3,83,000,000 देखने को मिल रहे तो मतलब अच्छी कासी कंडिशन में डिलेवरी भी उठी है इंट्रेटे का परफोमेंस भी अच्छा हुआ है अब इसके टेकनिकल व्यू पर चलता है पर क्या मोमेंटम मिलेगा मंडे के लिए देख लेते हों सीख लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो SBI का चार्ट पेटर हमने आप लोगों के सामने उपन कर लिया है 15 मिट का केंडल चार्ट है पहले हम 20 तारिक का चार्ट आप लोगों के सामने ओपन करें गे यहाँ पर आप देखे यह 20 तारिक यह 12 तारिक और यह 23 तारिक ठीक है तो इसके भी आप पे ही हम मतलब इसमें ही कि जो मुमेंटremos के जोरदा देखने को मिला था यहाँ पर आप देख सकते हो जब SBI का लेवल इस लेवल इस पॉइंट पर गिरता है तो यहाँ पर आप देखे इस लेवल से गिरता है तो यह लेवल पहले हम छेक करते हैं कितने का है तो यह लेवल दोस्तो हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा लगबग दोस्तो एक हजार च पेगा ठीक है यह point हमने note down कर ले दो point note down कर ले ठीक है अब उसके बाद हम हमारी position पे double से आ जाते हैं आप देखिए यह चार्ट आपने देखा मतलब देखे जितने चार्ट देखोगे आपको confidence बढ़ेगा चार्ट देखोगे मतलब आप अगर डेली चार्ट लगाओगे ना तो आपको महनों महनों तक चार्ट दिख जाएगा दूर से बढ़िया एक trend line ड्रो करो इस प्राकार की चैनल दिख जाएगी तो पता चल का support का करजिस्टन है ठीके उसे के बिहाप पी अगर हम देखते हैं कि momentum एक बार फिर से नीचे आता है नीचे आने के बाद अगर देखे तो ये एक important level हो गया एक रेजिस्टन हो गया ठीक है ये एक important support हो गया था support होने के बाद अगर देखे तो यहाँ पर देखे यहाँ पर तेजी आती है और इस level को cross करने के बाद थोड़ी देर यहाँ पर क्या होता है दोस्तों sustain करता है हमने आप लोगों को यही है update किया है कि जब भी breakout होगा 12 बजे के ठीक है 12 बजे के बाद breakout आता है तो वो breakout जब तक market में sustain नहीं होगा जब तक वो breakout success नहीं होगा और 12 बजे के पहले वाला breakout या breakdown तो success रहता ही नहीं है ठीक है तो आप अगर देखेंगे तो देखे क्या हुआ यहाँ पर बढ़िया sustain किया ठीक है और एकदम अच्छा गासा ठीक है यहाँ पर देखें यहां पर break होता है यहां पर फिर थोड़ीदे sustain किया और इस talk में अच्छी घासी अपसाइट का moment देखने को मिला तो यहां पर आप देख सकते हो जिस प्रागा से momentum बना ठीक है momentum बना इस level से ठीक है यहाँ पर यहाँ पर level भी break हुआ यहाँ पर level बताए वो भी break हुआ तो ब्रेक होने के बाद continuously अच्छा खासा moment देखने को मिला moment देखने के बाद अगर हम बात करें कि जो candle है वो candle end of the day भी अच्छा खासा momentum करके close होती है मतलब यहाँ पर थोड़ी दर यहाँ पर क्या होता है तो यहाँ पर थोड़ी दर consolidate करता है consolidate मतलब एक यहाँ पर stock में अच्छा खासा हमें reversal देखने को मिल सकता है क्योंकि यह सब important जो level थे वो इसने break कर चुका है तो उसके ब्याप पर ही हम stock को buy करके चलेंगे तो चली levels update कर देते हैं तो proper तरीके से levels को note down करिएगा जिस प्रका से हम आपको बता रहे ठीके तो देखे हम एकदम यह करते हैं यह high के उपर ही हम stock को क्या करेंगे buy करेंगे ठीके तो हम buy करेंगे दोस्तो एक हजार पचपन रुपेसर ठीके यह हमारे लिए काफी important point हो जाएगा target के अगर मैं बात कता हूँ तो 1063 मतलब आप 163 मतलब यहां से 8 point का target लेके चल सकते हैं जो हमारे लिए बहुत important हो जाएगा बाकी नीचे description में जो telegram का link दिया दोस्तों अगर आभी तक आप लोगों ने हमाँ telegram group जोइन नहीं किया है अब हम आप लोगों को SL update का दें तो जो SL है दोस्तों वह आप लोगों को मिलेगा लगभग इसमें पांच point का वो रहेगा आपका 1050 रुपे का पांच point का इसलिए दोस्तों क्योंकि एक छोटा सा reversal भी अगर मिलता है तो stock एक support बना के फिर अच्छा गासा अपने को upside का moment बना सकता है reversal के अगर में बात करता हूँ न तो यहां पर आप देख सकते हो जो low है इसको एक support बना सकता है यह 152-153 को बना सकता है तो यहां पर आप देख सकते हो second stock के आप लोगों के लिए टाटा कम्यूनिकेशन लिमिटेड टाटा कम्यूनिकेशन के अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों इसमें वॉल्यूम की कंडिशन आप देख सकते हो मात्र दो लाग कॉंटिटी ही आप ट्रेड होती देखने मिली साथ में अगर आप 52 का आई देखेंगे तो 14 जुलाई का है और 52 कलो भी आप यहां पर देख सकते हो मतलब काफी इंट्रेस्टिंग फिगर सामें 52 क्या है 52 के तो यहां पर आप देख सकते हो जो टारा कम्मूनिकेशन का चार्ट पेन हैं है अप लोगों के सामने ऊपरन किया है 15 कैंडल चार्ट है त्यक्यां यहीं ऑगर देख सकते हो नहीं ब 흡тобы देखनें नहींग you ुमिल रहा है और वह fracture उती की सब्क्राद है यही सपोर्ट पैके मार्केट में ये बर स्टाग फिर से से खड़ा हो जाता है अगर इस स्टाग आप मिल रहा है जप्र से कौछ से काफी मतलब ये इसा हो रहा को ये आप देखी एक दम अच्छे से हमें ट्रेडिंग होता है थोटा सा profit booking होता है बाइंग होता है ठीकिए बाइंग के बाद यहां पर पूरी देर क्या करता है मतलब यहां पर अराम सा हमें Consolidate Face देखने को मलता है ठीकिए अब Consolidate Face देखने के बाद अगर देखिए तो जो last का candle है ठीक है यहां पर आगर आप देखेंगे तो यह जो लास्ट का candle है ना ये यहां से प्रोवाइट कर रहा है क्यों कि इसमें जो मैं आप देखें यह दो प्रॉफिट बुकिंग और यहां पर बाइंग अच्छी खास है ठीक है तो यह बाइंग हो सकता है कि स्टॉक को एक अच्छे खासे वह आप साइट के मुमेंट पर ले जाए क्योंकि जो 1370 रुपे का जो लेवल है ठीक है यह वाला वह हमारे लिए इंप्रेंट है तो हम उसके उपर ही स्टॉक को भाई करके चलेंगे तो चलेए लेवल्ड कर देता हूँ तो प्रोपर तरीके से नेउट ड़ॉन-करिएगा लेवल जो-चले Absolutely Detst? पॉइंट का टार्गेट अच्छा गासा हो जाएगा ठीक है बागी नीचे डिस्क्रिप्शन जो टेलिग्राम का लिंग दिया वहाँ पर तो आप लोगों को निफ्टी बेंग निफ्टी स्टॉक ऑप्शन के लेवल टेकनिकल फंडामेंटल एनलस वाले प्रोवाइड करते करते हैं अगर आप उन पर ट्रेडिंग करोगी तो आप लोगों को अच्छा का सब ऐसा बनेगा तो जरूर आप हमारा टेलिग्राम ग्रूप भी जॉइन करेगा और आसा करता हूं दोनों की दोनों ही स्टॉक है जो चार्ट पिटन आप लोगों को मिले होगी तो डेफिनि लिए तरीके से दोस्तों SBI लाइफ और टाटा कम्यूनिकेशन दोनों ही स्टॉक को कल की डिट मतलब स्वारी मंडे के दिन बाय करके चिलेगा जो आप लोगों के लिए काफी इंपोर्टेंट होने वाले तो यह दो बहतिंग टिप्स ही तो चलिए अब हम इस वीडियो को क कर दो तो तैंक्यू दोस्तों